हाँ तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? बढ़िया, अगर नहीं हो तो कोई बात नहीं, आज के इस वीडियो को देखो हो जाओगे, क्योंकि आज हम लोग बहुत ही ज्यादा सीरियस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। एक्चुअली आज के इस वीडियो में मैं दो लोगों के बारे में बात करने वाला हूँ, पहला URFI JAVED और दूसरा URFI JAVED LITE। अब जिनको बिल्कुल भी कॉन्टेक्स्ट नहीं पता, एक्चुअली वैसे किसी को भी नहीं पता, मैंने स्टोरी डाली थी अपनी इंस्टाग्राम पर और लोगों से पूछा था कि भैया तुम्हें कॉन्टेक्स्ट पता है ये मेट्रो वाले का, तो नाइन्टी परसेंट लोगों ने कही थी नहीं भाई मुझे नहीं पता, तो इसलिए मैं तुम्हें समझा देता हूँ। लेकिन अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले तुम्हें बताना चाहूंगा, मैं इस वीडियो में लाया हूँ तुम्हारे पास एक मौका, एक आईपीएल मैच को वीआईपी की तरह देखने का चांस। जी हाँ, आपको मिल सकती है आईपीएल मैच की वीआईपी कपल टिकट्स, वो भी सिर्फ एक रुपए में। कैसे, जानने के लिए वीडियो को देखते रहो। तो भैया कहानी है कि आज से दो तीन दिन पहले एक वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हो रही थी मेट्रो की, जिसमें एक लड़की अजीब से कपड़े पहन के ट्रेवल कर रही थी। एक्चुअली इस लड़की का नाम है रिदम, जो मेट्रो में कुछ इस तरीके के कपड़े पहनी थी। अब ये सही है या गलत है वीडियो के एंड में तुम्हें समझ में आ जाएगा। अभी कोई ओपिनियन नहीं दूंगा, क्योंकि स्टार्टिंग में बिना कुछ फैक्ट्स बोले अगर ओपिनियन दे दिया तो कैंसिल होने में देर नहीं लगेगी, समझ रहे हो ना बात को। खैर, तो इनका नाम है रिदम, ये मेट्रो में कर रही थी ट्रेवल। इनके कपड़े कुछ इस तरीके के थे जिसको एक बंदे ने शूट कर लिया और शूट करने के बाद डाल दिया कहाँ, सोशल मीडिया पे। अब जैसे ही वीडियो इंटरनेट पे आई, कुछ लोग इसके मीम्स बनाने लगे, कुछ इसको शेयर करने लगे, कुछ इस पे ओपिनियन देने लगे, कुछ इसके अगेंस्ट में थे और कुछ इसके सपोर्ट में। अब ये जो वीडियो, इसमें मैक्सिमम लोगों का ये कहना है कि इस तरीके का जो ड्रेसिंग सेंस है वो एकदम गलत है, और वो वीडियो के एंड में मैं आपको या बीच में समझाऊंगा कि वो कैसे गलत है। लेकिन सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले मैं उस व्यक्ति से बात करना चाहता हूं जिसने इस वीडियो को शूट किया। आप विदाउट सामने वाले की परमिशन उसके वीडियो को नहीं शूट कर सकते, ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। उसका राइट टू प्राइवेसी है भाई। नाउ अब बात कर लेते हैं उन लोगों की जो इसको डिफेंड कर रहे हैं। देखो, कपड़े पे किसी की कोई बुराई नहीं है, मुझे आपको जो पहनना है पहनो, लेकिन जितने भी लोग इसको डिफेंड कर रहे हैं ये बोल के कि ये फ्रीडम है, तो मैं आपको बहुत अच्छे से समझाना चाहूंगा भाई, फ्रीडम में और वल्गैरिटी में बहुत बड़ा अंतर होता है। आजादी यानी फ्रीडम का मतलब कभी भी वल्गैरिटी नहीं होता है। इन दोनों चीजों को अलग अलग रखो, पहली बात। दूसरी बात, जो लोग इसको आज की डेट में डिफेंड कर रहे हैं, तुम दो हज़ार इक्कीस में कहां मर गए थे ब्रो? दो हज़ार इक्कीस में सेम ऐसा ही इंसिडेंट हो चुका है, लेकिन कंडीशन थोड़ी सी बदल गई थी, कैरेक्टर थोड़े से बदल गए। दो हज़ार इक्कीस में भागलपुर के विधायक थे जो कि एक मेल थे, एक पुरुष थे, वो ट्रेन में ट्रेवल कर रहे थे, वो कपड़े नहीं पहने हुए थे, वो सिर्फ अपना अंडरगारमेंट पहने हुए थे, ऊपर बनियान पहने हुए थे। उनका किसी ने फोटो खींचा और उसको डाल दिया सोशल मीडिया पे, जिसके बाद उनके ऊपर जगह जगह पे कंप्लेंटें होने लगी, जगह जगह पे उनके बारे में बातें होने लगी और लोग उनको इतना क्रिटिसाइज कर रहे थे जिसकी कोई हद नहीं। अरे भाई तुम एमएलए हो, एमएलए हो के ऐसा कैसे कर सकते हो? मतलब ये ये कौन सा लॉजिक हो गया भाई? अगर कोई व्यक्ति एमएलए तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है, जैसा वो चाहे वैसा नहीं पहन सकता है ना, और अगर कोई नॉर्मल इंसान है तो वो जो चाहे वो पहन के चला जाए। मतलब ये ये कौन सा लॉजिक हुआ ब्रो? देखो, जहां तक मैं जानता हूं हिंदुस्तान आज दो हज़ार तेईस में जी रहा है, तो मेरे ख्याल से कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जिसको कपड़ों से प्रॉब्लम हो। इनकेस अगर होती भी है तो हम उसका एज अगर देखें तो उस हिसाब से हो सकती है। अगर हम यंगस्टर्स की बात करें तो मेरे ख्याल से तो किसी को भी नहीं होती होगी। दूसरी बात, कपड़े किसने पहने? लड़की ने। उसके बगल में अनकंफर्ट कौन हो रहा है? लड़की। और इन सब सिनेरियो में गाली कौन खा रहा है? लड़के। हमारी क्या गलती है भाई?
देख लो भाई, हम लड़के हैं ना, हमारे साथ ऐसा ही होता है।
अगर कोई उस लड़की को ट्रोल कर रहा है तो क्या पूरे लड़के गलत हो गए, या कोई उस लड़की के बारे में ओपिनियन दे रहा है, फॉर एग्जांपल मैं ही दे रहा हूं, तो मेरे चक्कर में क्या पूरे लड़के गलत हो गए? ये कहां का लॉजिक हुआ भाई? और ये हर केस में होता है, कहीं पे भी कोई भी घटना घट जाए लड़कियों से संबंधित, उसमें सारे लड़कों पे ब्लेम डालना शुरू कर दिया जाता है, जैसे इसके केस में भी किया जा रहा है। उसके कपड़े नहीं, तुम्हारी सोच छोटी है, मेरी सोच तो मर गई है भाई। मैं अपनी व्यक्तिगत बात कर रहा हूँ, मेरी तो मर गई है। मतलब जो आदमी ने URFI JAVED को देख लिया उसके बाद उसके पास सोचने की क्षमता नहीं बचेगी, और अगर इनके बची तो इंसान नहीं भगवान है, उसकी पूजा करना शुरू कर दो तुम, सीरियसली। खैर अब थोड़ी सी बात इन बहन के बारे में भी कर लेते हैं। इनका नाम है रिदम और ये ऐसा क्लेम करती है कि ये एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है। अब देखो इनके अकाउंट को देख के मैंने सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर तो नहीं कह सकता, लेकिन हाँ ये इन्फ्लुएंसर जरूर है। और वो कैसे हैं, क्योंकि हमारी इंडियन मीडिया ने इन्हें बना दिया। Special thanks to meme pages, special thanks to YouTubers, special thanks to Indian media, जिन्होंने इस घटिया कंटेंट क्रिएटर को आज की डेट में सेलिब्रिटी बना दिया है। आज से मैंने एक महीने पहले एक वीडियो डाली थी, ये वाली, अगर आपने देखी हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं देखी तो जाकर देख लेना। इस वीडियो में मैंने एक बहुत अच्छा पॉइंट उठाया था कि लोग अगर इसको नहीं रोकेंगे तो लोग इससे इंस्पायर्ड होना शुरू हो जाएंगे, और यही लॉजिक इस लड़की पे भी लागू होता है। इसके इंटरव्यूज छापे गए, इसके ऊपर न्यूज आई, इसके मीम्स बनाए गए, जिसके कारण क्या हुआ, इसको मिल गया सस्ता फेम। और जितना मेरा एक्सपीरियंस है उस हिसाब से बता रहा हूं, ये अपने कंफर्ट के लिए कपड़े पहन के नहीं गई, इसको भी चाहिए इंटरनेट का क्लाउड। मैं इसके इंस्टाग्राम पे गया, मैंने पूरा स्क्रॉल डाउन किया ऊपर से लेके नीचे तक, उसके बाद मुझे समझ में आया कि आज से छह महीने आठ महीने पहले ये क्या कंटेंट बना रही थी और आज की डेट में ये क्या कंटेंट बना रही है। तो इससे कहीं ना कहीं क्लियर समझ में आ रहा है कि ये URFI JAVED से बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड है। और उसके बाद हम सारे पॉइंट हटा देते हैं, किसी से इंस्पायर्ड नहीं है, इसको कंफर्ट चाहिए था इसलिए मेट्रो में गई। तो उसके बाद जब लोगों ने इसे ट्रोल करना शुरू किया तो इसके एक बार रिप्लाई
Who the hell are you to comment on my clothes? हाँ? Who are you? शक्ल देखी है अपनी?
और चलिए samrat bhai बहुत ओपन माइंडेड आदमी है, अपन ने ये सब हटा दिया, अपन ने ये भी मान लिया कि उसको गुस्सा आ रहा होगा, कोई इसको गाली बक रहा है उसके कपड़े को लेके, इसलिए उसने उस तरीके का रिएक्शन दे दिया होगा। लेकिन इसका क्या, एक तो हिंदुस्तान के 100 में से 80 मीम पेजेस वल्गैरिटी बेचने में लगे, उसमें से जो बचे कुछ कुछ अच्छे मीम पेजेस है उनमें से एक मीम पेज ने इसका मीम बनाया, एक्चुअली उसने न्यूज बनाई और उसमें इसकी शक्ल के ऊपर ब्लैक पट्टी लगा दी ताकि इसकी शक्ल पहचाने में नहीं आए, ताकि लोग इसको थ्रेट ना दें, लोग इसको गाली ना दें। इस मीम को ये लड़की जिसका नाम है रिदम, वो अपॉर्चुनिटी मिस होते हुए देखती है और उसके बाद अपनी स्टोरी में डालती है कि मेरा फेस क्यों ब्लर किया, मेरा फेस क्यों नहीं दिखाया। अगर आपको इतने के बाद भी नहीं समझ में आ रहा कि ये कितनी बड़ी क्लाउड चेसर है, तो आपसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं है हिंदुस्तान में मेरे दोस्त। मैं तुम्हें गारंटी दे रहा हूं, ज्यादा नहीं 15-20 दिन रुक जाओ, ये वीडियो आने के बाद और मेरे जैसे बाकी लोग जब इसके ऊपर वीडियो डालेंगे उसके बाद ये कंटिन्यू इस तरीके के कंटेंट पोस्ट करेगी। कंटेंट पोस्ट करने के साथ साथ ये मेट्रो में भी घूमेगी और पब्लिक प्लेस में भी घूमेगी। क्यों? क्योंकि लोग इसका फोटो लें और इसको वायरल करें। और आने वाले एक साल दो साल के अंदर इंस्टाग्राम पे पचास हजार या एक लाख फॉलोअर तक पहुंच जाएगी और उसके बाद अपनी इंस्टाग्राम स्टोरीज में या तो तुम्हें बताती रहेगी जाकर उस ट्रेडर के ऊपर बैटिंग लगा दो, या फिर जाओ ये ट्रेडर बहुत अच्छी टिप्स देता है जहां जाके पैसा लगा दो, या फिर ये जूते खरीद लो या चप्पल खरीद लो। कुल मिला के सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर सच में बन जाएगी, जो आज की डेट में नहीं है। और ये बात मैं बहुत पहले से कहता आ रहा हूं, अगर तुम रोकोगे नहीं तो इस तरीके के परिणाम तुमको देखने को मिलेंगे और अभी आगे और मिलने वाले। मतलब अभी यूक्रेन वर्सेस रशिया वाला वॉर इतना लंबा नहीं चला जितना ये फेमिनिस्ट वर्सेस फेक फेमिनिस्ट वाला चलने वाला है। अब I know कि मैं बार बार वीडियो में URFI JAVED का नाम ले रहा हूं तो आप लोग यही सोच रहे होगे कि URFI JAVED कौन है, तो उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक कमाल की चीज बताने वाला हूं। तो चलिए अब बात करते हैं कि आप कैसे जीत सकते हैं दो वीआईपी मैच टिकट्स। तो ये सात अप्रैल को टी ट्वेंटी लीग का एक मैच है लखनऊ और हैदराबाद के बीच। मैच से पहले डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड करो माई इलेवन सर्कल ऐप और अपनी टीम बनाओ। उसके बाद गिव अवे कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करो और जीतो पंद्रह अप्रैल के लखनऊ वर्सेस पंजाब वाले मैच के दो वीआईपी टिकट और fully paid trip to match location. इस कॉन्टेस्ट की एंट्री फीस है मात्र एक रुपए, लेकिन याद रखना ये वैलिड है सिर्फ लखनऊ वर्सेस हैदराबाद वाले मैच के लिए और सिर्फ मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए। लेकिन ये तब चालू होगा जब तुम मेरे लिंक से एक्टिवेट करोगे, समझे। टूर्नामेंट के हर मैच में मेगा कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करो और जीतो एक करोड़, एक करोड़ तक का सेकंड प्राइज। सोचो सेकंड प्राइज एक करोड़ है तो फर्स्ट क्या ही होगा। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड करो, मेरा कूपन कोड जरूर यूज कर लेना samrat 23, तुम्हें 20% एक्स्ट्रा कैश मिलेगा अपने फर्स्ट डिपॉजिट पे और साथ ही साथ मिलेगा पंद्रह सौ रुपए का साइन अप बोनस। डाउनलोड करो ऐप को मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से और टीम बनाओ लखनऊ वर्सेस हैदराबाद वाले मैच के लिए और जीतो। क्या क्या जीत रहे हो यार, तुम्हें खुद पता है। तो I am sure यार आपको पता ही होगा URFI JAVED कौन है। जिनको नहीं पता, जो सिर्फ मेरे व्यूवर्स हैं, जो सिर्फ मुझे ही देखते हैं, I am sure कि आपको नहीं पता होगा। URFI JAVED एक एक्ट्रेस हैं जो अपने उल जुलूल फैशन सेंस के लिए जानी जाती है। आज से कुछ दिन पहले हमारे बीबी ने एक बहुत बड़ा एक्सपोज किया था। I am hundred percent sure आपने सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो सुन लीजिए।
खुद ही बताना पड़ता है कि जी मैं फलानी जगह लैंड कर रहा हूँ, आप आ जाइए।
किसको? तो वो सब मोबाइल पोर्टल पत्रकार पहुंच जाते हैं।
मैं जब तक नहीं चाहूँ कि कोई मुझे एयरपोर्ट पर पकड़ ले, तब तक कोई नहीं पकड़ेगा।
तो इनके ये जो एक्टर एक्ट्रेसेस हैं, इनके पीआर वाले उन सबको फोन करते हैं, फिर ये लोग पहुंच जाते हैं।
जी जी।
इस चीज से आपको समझ में आ ही गया होगा कि जब भी URFI JAVED कहीं जाती हैं उल जुलूल कपड़े पहन के, तो इतनी ज्यादा मीडिया उनको कवर क्यों करने लगती है। एक तो इनकी पीआर टीम जो फोन करके बताती होगी मीडिया वालों को कि भैया एक काम करो, उर्फी दीदी आ रही हैं, आप आओ उनके फोटोज ले लो, और उसके बाद उन फोटोज के मीम्स बनवाना जो आज की डेट में पेड बन जाते हैं, उन फोटोज को इंटरनेट पर सर्कुलर करवाना जो बहुत ज्यादा ईजी है, पेड वर्क कहते हैं इसको, बहुत आसानी से हो जाता है। और URFI JAVED जो कि एक टैलेंट लेस एक्ट्रेस है, मैं क्लियर कट कह रहा हूँ टैलेंट लेस, मतलब जितनी मैंने कोशिश करी ढूंढने की क्या क्या करा इनने एक्टिंग के नाम पर, सब कचड़ा ही किया हुआ। इसी जगह पे उस एक्ट्रेस को रखो जो वाकई में एक्टिंग कर रही है, उसको फेम नहीं मिल पा रहा है, लेकिन एक टैलेंट लेस एक्ट्रेस मीम्स बनवाती है, उनको वायरल करवाती है और उसको उतनी ज्यादा हाइप मिल जाती है जितनी उसको नहीं मिलनी चाहिए। लेकिन हमारी गलती नहीं है, हम वो ही देखते हैं जो दिखाना चाहता है कोई। आज मैं एक ह्यूमन नेचर की बहुत अच्छी बात समझा रहा हूं तुम्हें मेरे दोस्त। अगर मैं अपनी वीडियोस में बार बार दिखाने लगूं ना कि मैं गैंगस्टर हूं, मैं तुम्हें गन्स दिखाने लगूं, किराए की गाड़ियां लाके दिखाने लगूं, तुम्हें ये प्रिटेंड कराने लगूं कि नहीं भैया भाई हैं जो हैं, कहाँ लॉरेंस बिश्नोई भैया samrat bhai हैं जो हैं। जब मैं ये चीज तुम्हें बार बार बोल के दिखाने लगूंगा ना तो तुम मानने लगो कि मैं वाकई में ऐसा हूं, भले मेरी धारा 25 और 24 में जमानत ना हो पाए, मतलब जिनमें आदम चेक फटते हैं उन केसों में जमानत ना हो पाए, लेकिन अगर मैंने तुम्हें प्रिटेंड कर दिया सोशल मीडिया पे कि मैं बहुत ज्यादा पावरफुल हूं तो तुम मानने लगोगे। ये ह्यूमन नेचर होता है। यही सेम चीज URFI JAVED और इसकी पीआर टीम ने करी। तुमने इसको ऐसा मजाक में लिया, तुमने समझा कि ये बेवकूफ है, कहीं से बेवकूफ नहीं, उसे पता है किस तरीके से उसे अटेंशन मिलेगी, किस तरीके से उसके फॉलोअर्स बढ़ेंगे, किस तरीके से आने वाले टाइम पे जब वो ऐप पे जाएगी उधर तुम उसको फॉलो करोगे। कुल मिला के वो जानती है कि बिजनेस कैसे करना और वो इसी कंटेंट को बेच के तुम्हारे साथ बिजनेस कर रही हो और तुम करवा रहे हो। आई बात समझ मेरे दोस्त। खैर अब इस वीडियो के मेन पॉइंट और मेन फैक्ट्स पे आते हैं। बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल होगा कि samrat bhai कोई कितना भी क्रिंज कर दे, कितनी भी वल्गैरिटी फैला दे, वो इस चीज़ से अपने आप को डिफेंड कर लेता है कि उसके कपड़े छोटे नहीं है, तुम्हारी सोच छोटी है। आज मैं आपको कुछ मॉरल्स के बारे में बताने वाला हूं, जिसके बाद ऐसी जो फेक फेमिनिस्ट जो इस तरीके की बात बार बार उठा के लाती है उनको जवाब मिल जाएगा। पहली बात, हिंदुस्तान में 2023 में 99% यंगस्टर्स को कोई कपड़ों से प्रॉब्लम नहीं होगी। वो इतना कुछ देख चुके हैं, इतना कुछ समझ चुके हैं इस दुनिया के बारे में कि अब उन्हें प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन हर जगह के कपड़ों का सेंस अलग होता है मेरे दोस्त। अगर तुम बिकनी पहन रहे हो डेफिनेटली पहनो, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं, लेकिन उसकी एक जगह है। बीच पे जाओ पहनो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो ना तुम बेवकूफ हो ना हम बेवकूफ है ना पब्लिक बेवकूफ है। तुम अगर अपने घर में, परिवार में या दोस्त के अंदर पार्टी या शादी में जाते होगे तो अपनी स्कूल की ड्रेस पहन के तो नहीं जाती होगी। मूर्ख से मूर्ख व्यक्ति भी होगा ना, बिल्कुल मंद बुद्धि होगा, वो भी ये बात जानता होगा कि अगर मैं पार्टी या शादी में जा रहा हूँ तो मैं स्कूल की ड्रेस पहन के नहीं जा सकता। तो जब आपको इतनी समझ है कि आपको पार्टी में जाना है तो किस तरीके के कपड़े पहनने, तो आपको ये समझ नहीं है कि आप पब्लिक प्लेस में जा रहे हो जहाँ बच्चे भी हैं और ऐसे लोग भी हैं जो इस तरीके की चीज से अनकंफर्टेबल हो सकते हैं, तो तुम्हें क्या जरूरत है तुम अपने राइट के चलते उनके राइट को खराब करो। अगर कोई व्यक्ति ये कह रहा है ना कि उसका राइट है तो उसे ये पता होना चाहिए कि पब्लिक ऑब्सेनिटी और दूसरे को अनकंफर्टेबल करना राइट के अंडर नहीं आता है। दूसरी बात, तुम पब्लिक प्लेस पे जा रहे हो, मेट्रो पे जा रहे हो, उसमें बच्चे भी होंगे जिन पे गलत इन्फ्लुएंस पड़ सकता है और पड़ेगा, तो तुम्हारा राइट तुम्हें ये राइट प्रोवाइड नहीं करता कि तुम दूसरे के राइट के साथ गलत कर दो। आई बात समझ में? नाउ आखिरी पॉइंट, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा उठ के आ सकता है कि भाई इंस्टाग्राम पे इस तरीके की वल्गैरिटी चलती है, वहां पे भी तो कोई कुछ नहीं कर पाता, तो पब्लिक में हम कैसे कर लें? देखो सोशल मीडिया भी एक सोशल प्लेस ही है, लेकिन वहां पर रिस्ट्रिक्शंस नहीं है और इंडियन गवर्नमेंट मेरे हिसाब से कभी लगा भी नहीं पाएगी, क्योंकि ये जो कंपनी है ये टाइकून ही है भाई, ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से कभी नहीं चलेंगी। तो इस बात को दिमाग में बैठा के रखो मेरे दोस्त कि अगर कोई सोशल मीडिया पे भी डाल रहा है ना तो गलत है, पब्लिक प्लेस पे आप वल्गैरिटी नहीं डाल सकते, लेकिन क्या करें भाई, यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। अब एक लास्ट बात बहुत प्रैक्टिकली समझाने वाला हूं कि टेक्निकली इसमें कुछ इलीगल नहीं है, लेकिन ये एक बेसिक सिविल सेंस का मैटर है। सोसाइटी में कुछ नियम होते हैं जो ऑर्डर और मॉरलिटी को बना के रखते हैं। आप फ्रीडम के नाम पे हर चीज को जायज नहीं कह सकते हो मेरे दोस्त। आ, बाकी इसके ऊपर मेरा इतना ही ओपिनियन है और मैं जानता हूं ये चीज रुकने नहीं वाली। अब आने वाले टाइम में तुम हर दूसरे दिन मुझे हर तीसरे दिन टैग करने वाले हो इस तरीके की वीडियोस में कि samrat bhai देखो ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है। जब तक तुम खुद इग्नोर करना शुरू नहीं करोगे तब तक ये चीजें नहीं रुकेंगी। अब बहुत सारे लोग बोल सकते हैं कि जब इग्नोर ही करना था तूने वीडियो क्यों बनाई, नहीं बनाता समझते कैसे। आज एक साल से ऊपर हो गया और मैं वो कंटेंट बना रहा हूँ जो लोगों के काम आ रहा है, वो नहीं बना रहा जिसमें मुझे व्यूज आ रहे हैं। सोचो मेरे व्यूज अगर डाउन जा रहे हैं और मुझे ब्रांड्स नहीं मिल रहे हैं तो इसमें गलती किसकी है, मेरी या आपकी? मेरी ही है ना। रोस्टिंग वीडियोस में बहुत फन होता है, बहुत व्यूज होता है, बहुत पैसा होता है, लेकिन ठीक है काम कर रहे हैं, I know आज नहीं, दो साल नहीं, पांच साल नहीं, दस साल बाद कोई ना कोई तो अप्रिशिएट करेगा और करते हैं यार। मेरे लोग जो जितने भी हैं, मैं नहीं जानता कहाँ कहाँ से मुझे लोग देख रहे हैं, लेकिन जितने भी हैं जब भी मिलते हैं, जो सम्मान जो प्रेम मुझे मिलता है, मुझे नहीं लगता किसी और को इतना मिलता होगा। बहुत बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलती है और इसी रिस्पेक्ट के लिए तो काम कर रहे हैं। पैसा वैसा सब अपनी जगह है। खैर अगला वीडियो शायद आ, मेरा एक कोलैब आने वाला है, एक क्रिएटर दोस्त है मेरा, उसके साथ, और बहुत ही कॉन्ट्रोवर्शियल वीडियो है। लाइक हमने उसके ऊपर एक महीना हो गया, मतलब काम कर ही रहे हैं, रोज बात कर रहे हैं कॉल पे इस बारे में कि हम ऐसा ऐसा ऐड कर सकते हैं, वैसा ऐसा ऐड कर सकते हैं। एक आध महीने से हम उस पर लगे पड़े हैं और आने वाले शायद दस या ग्यारह तारीख तक वो वीडियो आ जाएगा और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है भाई, यही पेटीएम गर्ल्स और इन सब के ऊपर ही है। लेकिन ये मैं तुम्हें गारंटी दे रहा हूँ, अगर इंटरनेट पे इससे पहले ऐसी कोई वीडियो या ऐसा कोई एक्सपोज आया होगा ना, तो मैं सीरियसली बोल रहा हूँ वीडियो बनाना बंद कर दूंगा। सोचो कितना ज्यादा प्यारा कॉन्टेंट आने वाला होगा, तो उसका इंतजार करो। बाकी दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब कर लो and follow me on Instagram. Instagram पर फॉलो करो, तुम्हारे भाई ने बहुत प्यारी रील डाली है, लेटेस्ट रील है, जाकर देखो, मतलब मजा आ जाएगा तुम्हें, गूज़बम्प्स आ जाएंगे उस रील को देख के, ठीक है। तो जाओ जाकर उस रील को देखो। बाकी बाकी तो सब सेट है, samrat bhai बेस्ट है, बोलो मेरे साथ जय सिया राम। लेकिन हाँ, जाने से पहले याद रखना, वीआईपी टिकट, दो वीआईपी टिकट जीत सकते हो लखनऊ वर्सेस पंजाब वाले मैच के लिए, पंद्रह अप्रैल वाले के लिए जीत सकते हो। तो हाँ, भूलना मत वीआईपी टिकट वाली बात, ठीक है। माई इलेवन सर्कल ऐप पे सेकंड प्राइस है एक करोड़, तो फर्स्ट सोच ही सकते हो क्या होगा। तो माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड करना मत भूलना, लिंक डिस्क्रिप्शन में। और हाँ, मेरा कूपन कोड जरूर यूज कर लेना, ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा तुम्हें तुम्हारे फर्स्ट डिपॉजिट पर, पंद्रह सौ रुपए का साइन अप बोनस भी है, ठीक है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट दोनों में, जाओ जाकर डाउनलोड करो।